थो आज हमारा प्हल्र लेक्टिर अकाउंटिंग करते हैं कि वाट इसक प्रपा इस बात का अगर हमने किसी बंदे से या किसी बात को समझना है तो हम्हें उसकी लेंगविज जाना जल्रूरी है तो इसी तरीके से अगर आपने बिजन्स के को समझना है तो आपको Achaunting हिरता ज़रूरी है तो इसलिए價 लेंगे से लेंगे आकवेस्ट ने रहेंगे चीमरेंगे लेहां बिजली से ले लेंगे लिएगे ना करो आप狂व है की सपानिशには भाएजने के लिए आपको ञ्मूहरी है तो अकाउंटिंग ने लेंगविज अबिज सेकंड हम अकॉंटिंग में करते क्या हैं आकउंटिंग में बेसिकली हमाइब पास तीन चीज़े सबसे पहले इस जी वे आफ गालेक्टिंग एंड समराइजिंग फाइनेशिल इफॉरमोशन फ़ा-बिजन्स यह काउंटिंग के देफिनेशन कंप्लीट होती है तो इसमें तीन चीज़ा आ जाती है सबसे पहले क्या चीज़ है इस दी वे आफ क्लेक्टिंग रिकॉर्डिंग एंड समर्वाइजिंग फाइनेशल इन्फरमेशन आफ बिजन्स यह मारी देफिनिशन कंप्लीट चाहती है कभिसं को समझे लिए इसमें क्या बात हो रही है सबसे पहले हिए जब कोई बीजिशन करते है कर दा दиновने बेटें पैमिंट्स हो द्यच्य पैसे आरा है इंप्लायुस को पैसे करे हैं। मुखती हैं, जो बिसस्म में लेंदें हो रहा है। तो जतनी हमारोN की ट्राइबिश्च्शंस होती हैं , सबसे हमने कनकर कुलेक करते हैंkiej, रिकॉर्ड करते हैं। तो सबसे पहले सीज होती है collection of information अब यह collection कैसे होती है through source documents यह source documents क्या होते हैं जब आपको पर्चेजिंग करते हो कहीं से तो आपको कोई invoice मिलती है purchase invoice आपको कोई expense होता है तो आपको इसका bill आता है आपके पास हिए जब आप sales करते हैंbon सेन एनलेट होती है payment करते हैं 수면 जाती है छेस कर तो यह सारे होते हैं source doc इंट आपको information collect करनी होती है यह आ से information collect करने के बाद हम इसको 그러kiemिंग कर जा Igningar val account का एक पार्ट है hon. 하지만 सबस्क्राइट ने गासे ब Lookingक करने करने के अब फ시न हम ने क buffer को आपको नहीं पता लेकिन असान समझने के लिए यह पूरे साल अपना बिजनस किया वह सारी इंफॉर्मिशन आप एक जिगर समराइस करके यह देख लेते हो कि कि एड डी एंड अफ फ आंड ये आपने प्रफिट कितनार का या कितना परक्त लाउस कितना लाउस हूभ यह आपके पासक इड्स आपके इंड से Connie आफ लेज़ रिए यह ताब को स्क्र एंड समराइजिंग फाइनिशन इंफॉर्मिशन यह आपके अकाउंटिंग के डेफिनिशन होगी अब सवाल यह आता है आगे अकाउंटिंग हमने पढ़ना क्या है जोwriter कि हैंटिंग बात की अब हैं कि हैं क्यांटिंग करनें दो किसी इसकी रिकॉड़ करेंगे हैं सब्सक्राइबुच्ताइब कि सबादीट कि सब्सक्राइब कर्द्द सब्सक्राइब ना तो चाल्स बाबिच का नाम आता है इससे नम किसी मैथमेडिशन का नाम पढ़ लेते हैं अलजब्रा पढ़ते हैं तो इसी तना से अकाउंटिंग को भी किसी ने इन्वेंट किया एक सहाब थे लुकास Sounds ने का नाम था और वीस mercury नहीं रहे तो सौन pools दूलीवकास पासी नहीं का नाम था फॉर्टीन 94 नवंबर में इन्होंने अकाउंटिंग को इंवेंट किया थी कह? तो एक छोटी से इंफॉर्मेशन थी आपको पता होनी चाहिए सब्जेक्स रिलेटिट और आगे बढ़ते हैं जिसकी बात कर रहा था मैं रूस ऑफ डेबिट एंड क्रेट की अभी रूस अफ डेबिट क्रेट क्यां कॉंसे हैं पहले मिन हैड्स को समझते हैं आपके पास नाम यहां पर लिखे में एक्सपेंस लिबिटी कैपिटल रेवन्यू एक एक हेड़ को पहले समझेंगे फिर आगे बढ़ेंगे यह हैड्स जिनकी आप बुक्किपिंग करेंगे जिनको आप अपने अकाउंट में फाइंश स्रेटमेंट में या अपनी बुक्स में रिकॉर्ड करेंगे ऐसिर्स क्या चीजू होती है एक्सपेंस क्या होते हैं एक्सपेंस के इखराजाट जो जो दृटियल में पढ़ना है अपने अपने पर थे खर अपक्ते आप पॉलिय को मैं यह थे आपकर दो थे क्रणा निश्क कर सब्सक्राइब अपने अब जो करते ने बॉजने के बॉजनेंश के सब्सक्राइब अब लेबिट्स का मतलब सिर्फ और सिर्फ यह नहीं कि आपने बैंक्स आप के बाल इंग कर लिए लाबिट्स की डिफनिश चेकल बोर सकती है जैसे कि पहले चीज़ेंग की बैंक्स आप लीट्वर्रे आपके पैसे आगए सेकंड अगर आपने किसी वेंडर से किसी सपलायर क्रेटटे से क्रेड़ पे माल पर्चैस किया है कोई भी चीजस पर्चैस की अपने तो वह भी आप PB तो भी खर्ज़ हैं और एक हर्ज़ की यह फॉर्म भी है कि आपने कस्टमर से एड्वांस में पैसा ले लिए हो किसी कस्टमर ने आपको ड्वांस में वह भीडिपी तो सबसे पहले एसित्स बिजनस के जैदाद आपके असासे एक्सपेंसिस बिजिस के खराजात लेज़् ब अब अकारूंटिंग में कैपिटल की तर्मिनॉलजी का मतलब क्या है का मतलब का मतलब होता है सरमाया वह पैसा जो आपने बिजनस को सेट-ब करने के लिए लगाया कि वह पहसे जोपने बिजनेश को सेट अप करने के रिलिए स्वलाइब करने के लगाया जैसे आपने क्यर्शा नॉपक्स के हैं कि आप बिजन चाहिए पूप को लेंड की ज़ इसके लाव भी कुछ होता है बाद में डिसकस करेंगे रेवन्यू का मतलब क्या होता है आपकी आमदनी अब यह आमदनी कैसे आती है अगर आपका ट्रेडिंग बिजनस है तो आप गोड्स पर्चेस करके आगर सेल करके जो भी बिजनस पैसा अंड करेंगे वह आपके रेवन अब इन 5 हैट्स की क्या क्या डिटेल्स हो सकती है क्या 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 एक्जम्पल सकती है वह आगे देखते हैं लेकिन उससे पहले आपने समझना है रूस और डेबिट एंड क्रेडिट या रखें जब भी आप अकूंटिंग में कोई चीज रिकॉर्ट करने जाएंगे तो क्लियर होती जाएगी याद रखें अकाउंटिंग कभी आप एक क्लास में किसी भी सब्यक्राइब क्लास में नहीं सकते हैं टेक टाइम आपको लगेगा थोड़ा सा ओके तो सबसे पहले चीज आती है एसेट जब आपके इंक्रीज होंगे तो डेबिट साइट पर तो पहली सीजब मैंने वजी एसेट हो रहे हैं तो डेबिट साइट पे जा रहे हैं और डेक्रीस हो रहे हैं तो क्राइट साइट पर आ रहे Seems और ऺपे एक्सहराजा मेद्रीज होंगे उसी तरीजेब नियृट साइट पर रिकौर्ड हो जाएंगे सOR लिकीया चाइज़ा तोब क्रेट साइट पर और वह कुरेद साइट पर चला जाएंगा तो इसका बचल यह होग हुआ हमाई पास संच है झें था करेएं इनक्रीज्फ होके उसके ऑपोड़ साइट पर और तीन हैं जो कि में इसके तरीक इसकी डियाद पर डिक्रिज्फ होुए है आप यह आद करने कि कॉन से दो हेड विए, कौन से आइसे आद का हेड़ी का हैं होते हैं तो आपको खुद बाख सब्सक्राइब को einset है हैं जो क्रेड़िट साइट पर इंफ्रीज हो रहे हैं कैसे याद हो गाइए, एक 손- क्रेड़ी मनने तरिक याद होगा स्वार उसे आपको याद हुजाएगा एफार हैसिट आइफार इंक्रीज और डिफार डवट एस इंक्रीज डवट हुँआपके एस इंक्रीज होते हैं डविट पर जाएंगे आपने अग्री याद कर लिया पर खुदब बेक्पir प्रिक से याद जाएगा कि आपके ऐसेट को बढ़ेंगे तो कहां पर जाएगे जब आइसे इंक्रीज़ होके डेबिट पर जा रहे हैं तो खुद बाखुद डिक्रीज़ करेड करेड पर आजिएंगे अपसे साइट पर दूसरे आपके पास आती है यहाद में दूबार मना कि डिक्रीजों में और अब मुझे हो ऑपने एक्सेट को याद कर लिए कि अगरे इंक्रीज वह ऑर आपके बाद उन्हीं तो आपके रिमेंग तीन हैड़्ाए गया है लाइबिल्टी टी कैपिटल और रावनियो वह थो आपको याद हो जाएंगे वह क्रेइट इसाइट पर अब आप यह नाम नाम भूल जाओंगा जब आपको यह नाम नाम याद नहीं याद रहेगा एड और याद करने का भी तरीका मौडूल है असान सा एक और उसके लिए टेक्निक है उसके लिए क्या टेक्निक है अब एक वर्ड याद करने clear C L E A R क्लियर जब आभ यहाद कर लेंगे तो आदे मसले वैसे ही खतम जाएंगे अब यह क्लियर से क्या याद होगा आपको बता रहे तो हम यहान लिग देता हूं मैं इसको एक छोड़ी सी टेक्निक याद करने के लिए आप जब क्लियर याद कर लेंगा आप खुद बहुत हैड आफ अकाउंट से याद जाएंगे सी फॉर कैपिटल एल फॉर लाइबिलिटी ए फॉर एक्सपेंस ए फॉर एसेट या एसेट्स और और फॉर रेवनियू तो आपको खुद ही याद हो गया जब अपने क्लियर याद कर लिया क्लियर से आपको याद हो गया पांच हेट्स और जब आपको पांच हेट्स के नाम याद हो गया है अब आपको इसमें पता है एड़ और एड़ एसेट्स और एक्सपेंस आपके डेबिट साइट पे इंक् काम चलेगा ठीक हमने क्या पड़ हमने सबस्वाइल की डेफिनिशन पड़ी हमने यह देखा कि अकाउंटिंग इन्वेंट कब हुईती और किस ने इन्वेंट की थी लुकास पास्विलियन का नाम था 1494 नमवंबर में और इसके बाद हम आ जाते हैं रूस आफ डेबिट्रेट पर अच्छा जी अब आगे बढ़ते हैं और अब हम डिटेल में डिसक्स करेंगे एसेट को लोग यह समझते हैं सिर्फ अकाउंटिंग का मतलब है कैलकुलेशन जब तक आपको अकाउंटिंग की कैलकुलेशन भी समझनी आगी रट्टा लगा ने अलग बात है उसका फायदा कोई नहीं है अच्छा जी सबसे वहले हम स आपको और बताउ मैं एम पहलेमड एक्सेट की डेफिशन नोट कर लेक見 एक descent की definition क्या है DC definition in resource पहर समझ भी लिहने definition के resource controlled by n.... entity arising as … a result of past event from which is it प्रोबाबल देट फूचर एकोनोमिक बैनेफिट्स वेल दो दी एंटिटी यह आपके असेट के डेफिनिशन आदे अब इसका हम समय लेते हैं कि डेफिनिशन क्या कह रही है रिसोर्स कंट्रोल बाइन एंटिटी आराइज इस प्रॉबाइबल डेट फीच अक्तामिक बैनेफिट विल फ्लो टू दी इंटिटी इसमें तीन कि डेफिनिशन का मतलब का मतलब यह होता है जो आपको किसी चीजल की पैचान बताए तो मैं आपको पचास एकजेम्पल लक्राय तो यह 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 इसट होते हैं कोई थादनी उसके यावख कूई वह आपका एसेट है अब मैंने यह नहीं लिखा ओंड वाइन एंटिटी ओनर्शिप का होना जरूरी नहीं है एसेट होने के लिए कंट्रोल का होना जरूरी कई बार ऐसा होता है और वैसेट को रेंड पर लेकर आए तो नेक्स तैन यहे इसके लिए जब आपके लेकर आ रहे होना जरूरी नहीं है जरूरी नहीं आप एसेट पर चेस करके लाएं तभी वह आपका एसेट को रेंट पर लेकर आते हैं और बिजनस के लिए यूस करते हैं तो तब भी आपका उस पर कंट्रोल आ रहा है वह आपका एसेट रिकॉर्ड होगा तो सबसे पहले चीज होगे इसका क्या मतलब है वह जो आपके पास कंट्रोल आया एसेट का यहां पर बिजनस करूंगा तो उसका जो रेंटल एगरिमेंट जिस वक्त हुआ वह एक इवेंट था उसका हम पास्ट कहते हैं तो कोई ना कोई इवेंट होना जरूरी किसी भी ट्रांजिशन पर होने के जब मैंने एग्रिमेंट साइन किया होगा प्रॉपर्टी के लेने के लिए और आगे विच इस प्रॉपेबल एट फ्यूच नॉमिक बैनेफिट इस का क्या मतलब है कि इस रिसोर्स से जिसके आपका कंट्रोल आ चुक है आपको फ्यूचर में एकनॉमिक बैनेफिट भी मि खश medica क्लासिफाई नीच हो सकता है यह 3 चीजह को होना जरूरी है मतलब मैं कहा कि मेरे पास कंट्रोल आगा लेकिNछी स्वहरामिंट नहीं सकता है कोई नहीं कर सकता ऐसे और यह तो मैंने आपको पाकिसान पाकिसान में नहीं कर सकते तो अब तो प्लान्ट मेरे किसी काम कहीं नहीं जाएंग नीहीं कर सकता है बासमझ जारी तो यह चीज़ क्या होगि आपकी फ्यूचनाइक बैनेफिट आपको नहीं मिल सकते तो एक पॉइंट आपका मिस होगी है से कंट्रोल अगी आप फिचर अक्नामिक बैनेफिट नहीं मिल सकते अब इस रिसूस को थी कॉइस रिकॉर्ड होना ज़रूरी है एक प्रशेस किया था और मेरे पास अब उसका कंट्रोल भी है मैं जितनी चाहिए क्रिप्टो की माइनिंग कर सकता हूं जिन में जितने घंटे काम कुन हुदे में जितने चाहिए काम करूं में पस कंट्रोल आ चुका पास्ट होगा फीचर बैनिफेट भी मुझे मिलेंगे अब म और बात करते हैं वह दो टाइप के के एसेट क्या है पहले हैं कि नॉन करेंट एसेट की पैचान बता देता हूं नॉन करेंट एसेट वह एसेट हैं जो बिजनस में आपके पास हो रहे हैं उन्च पर पर लॉंट लॉंग टर्म के लिए बिजन में यूज ओंगा आपके आपके इंटेंशन तो यह है कि मैं इसको एक साल से जादा के एड़से पर यूज करूंगा डिस इस नोन ऐसी नॉन प्रेंट असेट्स तो पहली चीज़ यह बिजन में यूज हो रहे हैं सेकंड फॉर लॉंग टम थर्ड आर नॉट इसली कंड ऐसने से कंड नहीं होते क Spanish आप यह scoring मैं यूज होने के रहे हैं और नॉट इसली कंड इपन होते इक इन्यांट लगा लेंट अब जो से प्राइब लगाया वह बिजनस में यूज़ करके एलेक्रिस्रीटी प्रिडीऊ करेगा अगर तो वह प्रिज्टिटी प्रिडियूस करेगा और सी बात जब एक एक इन्वेस्मेंट करके एक पावर जिन्वेशन प्लांट लगा रहा है तो वह लॉग टाम ऐसे तो कि मैंने अपने प्लांट को सेल करना है तो ऐसे खड़े खड़े तो सेल नहीं हो जाएगा उसको पहले एक बायर को लुकेट करना पड़ेगा जो कि उसी टाइप की ट्रेडिंग अक्टिविटी करता हो वह अपने ही जैसी कोई अगरूमल उसके आपको बाय posis को अचराने के आएंगे के कर्रीज में सर नहीं होते कि आपको लूप अपने होगा है । आविलेबल नहीं होता अब मैं इसकी एक्षा आन चुरू करें हो इस था यह बिजमें आप पर आपके आज जाता है फरनीचर और फिक्स यह मैं आपको वह दे रहाँ खास्ता पर जो एक जगह से दूसरी का लेकर जाते हैं फ्यूल को ट्रांसपूर्ट करते तो वह बिजन में यूस हो रहा है ना बिजन को रेवन्यू करके देना है बिजन कंट्रोल है उसके उपर तो यह भी आपके कहा है वही का नॉन हो सकते हैं आपकी बिजन में आप मुक्तलिफ किसमें टूल्स यूज कर रहे हैं यह भी आपके नॉन का इसेट का पार्ट बन जाएगा तो यह कुछ एक्जेम्बल से मैंने आप लिगती नॉन क्रेंट अब हम बात करते हैं दूसरे टाप के कौनसे असेट हमारे पास हमारे अब शॉर्ट लाइफ का क्या मतलब है शॉर्ट लाइफ का मतलब है लैस देन अकाउंटिंग पेडिया ट्वेल्फ मन्स जो बारह महीनिके अंदर ये अंदर आपके या तो यूटलाइस हो जाएंगे या वह कैश में जाएंगे इसलिए इसको इसको इसली कनवर्टेबल न या फिर यह जाएंगे यूज जाएंगे विदिन एन अकाउंटिंग पिरिड्ट विदिन ट्वेल्फ मन्स ये करने एसेट क्यलाते हैं एक्जेम्पल गारे तो सबसे पहले हमाई एक्जेम्पल इसल्फ कैश और बैंक कैश तो आपका है एक अविलेबल इन फॉर्म आफ कै प्रफिते हों बैंक में जब का पैसा है वो भी आप बैंक से विद्रॉक करा किश में करा सकते हो तो यह आपके एक्जेम्पल है और एक्जेम्पल मर्चंडाइज इंवेंट्री अब मर्चंडाइज इंवेंट्री क्या चीज़ होती है एनिधिंग विच विभाए की हैैं मिद्याज इंवेंट्री कि बात कर लेते मां पर एकना समान आपको रखा हुआ मिलेगा मैं पर शोरूम की बात करो जितनी आपके पास आपको गाड़ें खड़ी नाज़र आएंगे उसने बेशने के लिए पर्चेस की है तो मेशनाडाइज इंवेंट्री बेस करेगी बिजनस के नीचर पर अगर मैं किसी हैबिट की बात करूं तो हैबिट के बात जितना फरनीचर आपको एक और एक्जेंपल अकाउंट सीवल की कैसे या तो बारा महीनी मों बिग जाएगी और नहीं भी कि तो या तो इसकी लाइफ इतनी शौर्ट होगी एक्सपायर हो जाएगी या फिर आप जिस वेंडर से आपने इसको पर्चेस के सप्लायर को वापिस कर देंगे कोई भी च तो आप उससे पैसा मंगते हो उस पैसा मांगने को हम कहते है अकाउंट सीवल लेना 1,000 रूप्य की और जिस बण्दे से मुझे पैसे लेना बाकी है इसका डिटर बोलेंगे यह डेटर नहीं है प्शालन्ट है यह डिटर सा प्राइब आपने उधार पर या प्राइट पर समान सेल किया है और पैसा उसका जो लेना बागी है उसको अकाउंट सीबल या डेटर्स कहा जाता है यह क्यों है किसी को भी आप नॉमल बिजिन में सेल करोगो तो एक साल का टायम तो दोगे नहीं मैक्सिम 90 डेज का टायम दे पैसे देखे चले जाएगा या फिर आप उस कस्टमर को डिसकाउंट ऑफर करके उसे जल्दी पैसे ले लो गए तो अकाउंट सीबल भी करेंट एसे क्यों है क्योंकि वह या तो कैश में कर जाएगा या इसल खतम हो के राइट आफ हो जाएगा अगर पैसे लेके भाग गिया कि करदा ये Queensland को अपायकु आप नहीं ली ली है तो वह अजब तक आप लुग नहीं कर लेते सब्सक्राइट वारे यह क्यों करेंड़रे क्यूंकि विदिन न ये आकाउंटिंग फिरेड़ी आपकर Cambridge हो जाएगा वे इस वनखर आपका इस कि विदिन 12 मास आपका यूटलाइस हजाएगा कैसे तभी भी आप एक साल से जादा अरसे की तो प्रीपेमेंट नहीं करोगे इन के सकर दी तो फिर क्या होगा बताओंगा बता देंगे उसका भी सुलीशन है लेकिन नॉमली प्रीपेमेंट्स बारा महीनी के अरसे के लिए ही होती है लेकिन अगर आपने फॉर्द हैं प्रीपेमेंट्स कर दी नेक्स 15 मेंस की तो बारा महीनी के प्रीपेमेंट्स है वो आपकी एसेट क्लासिफाइगी तो प्रीपेमेंट्स आपके यूज्वली 99.99% केसिस में आपके बिजनस के अंदर जो आपका कोर्स है जो भी आप परड के लिए ऐसा पॉसिबल है कि प्रीपेमेंट एक साल सब्सक्राइग तो यह भी आपके और आखिर में एक एक एक्जेम्पल और ऑफिस सप्लाइस की अभी आफिस सप्लाइस कैसी होती है आपके छोटे-छोटे सब्समें यूस होते हैं अब आप लोग बोलेंगे यूस होते तो फिर तो नॉन करेंट में चाहिए था नहीं मैंने का यह बहुत छोटे-छोटे सब्सक्राइस होते हैं जिनकी लाइफ बहुत चौर्ट होती है विदिन अकाउंटिंग पिरिड यूटलाइस हो जाते हैं इस वजह से यह करेंट में क्लासिफाई करेंगे एक्जेम्पल इस स्टेशनर्य का समान हो गया यह आपके करेंट रसे समय चाहिए यह अब की काट मेंद्वाइज हो गए किसी ब्रनेंटर के पेज़िज ऑ गया यह सब आपके आपस्ट में क्लासिफाइब करते हैं तो सबसे पहले आप लोग मैंने बताया था एसेट क्या चीज़ होती है जिसमें आपको तीन चीज़े नजर आ जाएं कंट्रोल नजर आ जाएं पास्टीवेंट की वजह से हुआ हो और आपको फीचर में बैनिफिट्स मिलें यह आपका एसेट हैं और फिसकी दो क्लासिफिकेशन थी नॉन करेंट एसेट और करेंट नॉन करेंट वो थे जो बिजिसमें नॉंग टर्परपस के लिए यूज हो रहे थे और यह नोट इसली कंवर्टेबल इंटू कैश करेंड एसेट वह हैं जिनकी लाइफ शॉर्ट है और एक कै है लेकिन वो नेक्स लेक्चर में थैंक यू